अस्सलाम welcome back to our channel civil lab testing. जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो फ़ौरन चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल का आइकन दबाना ना भूलें। तो चलते हैं आज की अपनी टेस्टिंग वीडियो की तरफ। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Sand की specific gravity किस तरीके से की जाती है। आपको ये भी बताते चलें कि जिस Standard के तहत ये specific gravity की जाती है वो है AASHTO T-84 और 85। तो चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद शकील, हमारे laboratory टेक्नीशियन, जो आपको बताएंगे कि Sand की specific gravity किस तरीके से मालूम की जाती है। तो चलते हैं अपने टेस्टिंग इक्विपमेंट की तरफ और आपको बताते हैं कि इस टेस्ट के लिए कौन-कौन से इक्विपमेंट दरकार हैं। सबसे पहले हमें एक टेस्टिंग असेंबली की ज़रूरत है, मॉइस्चर टेस्टिंग असेंबली, एक अदद फाइन ब्रश, एक अदद स्टील बॉल विद मटेरियल, एक अदद एल्युमिनियम स्कूप, एक अदद फनल, एक अदद फ्लास्क, टेम्परेचर गेज और आखिर में एक अदद डिजिटल बैलेंस की ज़रूरत है। तो चलते हैं अपने टेस्टिंग प्रोसीजर की तरफ। सबसे पहले हम Sand का मॉइस्चर चेक करेंगे और हम ये देखेंगे कि ये एसएसडी कंडीशन में है या नहीं। तो चलते हैं Sand के मॉइस्चर के प्रोसीजर की तरफ। हमने मॉइस्चर असेंबली के अंदर तीन लेयर्स में Sand डालनी है और हर लेयर में 10, 10 और 5 ब्लाउज, यानी कि टोटल तीन लेयर्स में हमने 25 ब्लाउज लगाने हैं। तो पहली लेयर में 10 ब्लाउज लगाने लगे हैं। अब हम दूसरी लेयर भरने लगे हैं। इस लेयर में भी हमने 10 ब्लाउज मारने हैं। अब हम तीसरी लेयर डालने लगे हैं। इस लेयर में हमने 5 रॉड मारने हैं। हमने एक्स्ट्रा मटेरियल निकाल लिया है। अब हम कप को उठाने लगे हैं। जी नाजरीन, तो देखा जा सकता है कि जो हमारी Sand थी ये एसएसडी कंडीशन में है क्योंकि हमारी कोन कोलैप्स कर चुकी है। तो चलते हैं अपने टेस्टिंग प्रोसीजर की तरफ। फ्लास्क के अंदर आखिरी निशान तक पानी को अच्छी तरह से भर लेंगे और इसका वेट करेंगे। जैसा कि देखा जा सकता है हमने टॉप तक फ्लास्क के अंदर पानी भर लिया है। अब इसको हम बैलेंस पर रखने लगे हैं। जी नाजरीन, तो बैलेंस पे फ्लास्क रखने के बाद जो वेट आया है वो 1028 ग्राम है। अब हम एसएसडी वेट करने लगे हैं जो Sand हमारे पास मौजूद है। जी नाजरीन, Sand का वेट हमारे पास आया 216 ग्राम। इसके बाद हमने फ्लास्क में तकरीबन एक से डेढ़ इंच पानी लेना है और इसके ऊपर फनल लगानी है। अब हम जो हमने एसएसडी वेट किया था Sand का उसे स्कूप में डालने लगे हैं। अब हम ये सारा मटेरियल फ्लास्क के अंदर डाल लेंगे।
जैसा कि देखा जा सकता है, तमाम sand को हमने फ्लास्क में डाल देना है। जी तो हमने तकरीबन सारी sand हमने फ्लास्क में डाल दी है। अब हम sand को पानी के साथ तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए इस तरीके से शेक करने लगे हैं, ताकि sand पानी के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। जी नाजरीन तो हमारा ये प्रोसेस मुकम्मल हो चुका है। अब हम इसका ढक्कन उतार लेंगे और इसमें पानी भर लेंगे। जी नाजरीन तो ये तकरीबन हमारा टॉप मुकम्मल हो चुका है। अब कार्क लगा के बकिया पानी बॉटल की मदद से इसमें डालेंगे। अब इस प्लास्टिक बॉटल के साथ हम तमाम पानी इस टॉप तक भर लेंगे। जी नाजरीन तो हमने तमाम पानी टॉप तक भर लिया है। अब इसे साफ़ करने के बाद sand का वेट इन वाटर चेक करेंगे। अब हम इसे बैलेंस पे रखने लगे हैं। हमारे पास वेट आया है ग्यारह सौ बासठ ग्राम, यानी कि वेट इन वाटर जो sand है वो ग्यारह सौ बासठ ग्राम आया है। नाजरीन, अब हम आहिस्ता आहिस्ता फ्लास्क में से पानी को प्लास्टिक बॉटल की मदद से निकालने लगे हैं। ढक्कन के टॉप तक हमने पानी निकाल दिया है। अब ढक्कन को आहिस्ता आहिस्ता उतार लेंगे। अब इजाफी पानी को आहिस्ता आहिस्ता स्टील बॉल के अंदर डालने लगे हैं। नाजरीन, बहुत एहतियात से करना है ताकि sand जो है वो बिल्कुल नीचे रहे और जो इजाफी पानी है वो निकल सके। जी तो नाजरीन, अब तकरीबन सारा पानी जो है हम इस बॉल में डालने लगे हैं। इस तरीके से हमने sand निकालनी है और जो बकिया sand है उसको बॉटल के साथ हमने निकालना है। हमने इस तरीके से आहिस्ता आहिस्ता प्लास्टिक बॉटल की मदद से पानी इसके अंदर डालना है और बकिया sand हमने इसमें से निकालनी है। इसी तरह हमने मज़ीद पानी इसमें डालना है और बकिया sand निकालनी है। जी तो नाजरीन, हमने तमाम sand इसमें से निकाल ली है। अब हमारा फ्लास्क खाली है और अब ये जो बकिया पानी है इसको हम 110 डिग्री टेम्परेचर पे ओवन पे इस तरीके से मटेरियल को रख लेंगे ताकि इसका ड्राई वेट हासिल हो सके। तो अब हम इस सारे मटेरियल को ओवन में रखने लगे हैं। जैसा कि देखा जा सकता है कि टेम्परेचर हमारा 110 डिग्री पे पहुंच चुका है, हमारा ओवन ऑन है। अब हम इस मटेरियल को 110 डिग्री पे रख देंगे। 24 घंटे के लिए हमने ये रखना है ताकि तमाम पानी इसमें से निकल जाए और हमें सिर्फ ड्राई वेट हासिल हो। नाजरीन, 24 घंटे मुकम्मल हो चुके हैं। अब हम sand को ओवन में से निकालने लगे हैं।
जी तो नाजरीन, हमने sand को निकाल लिया है। अब इसे रूम टेम्परेचर पर हम ठंडा होने के लिए एक घंटे के लिए रख देंगे। नाजरीन, मटेरियल हमारा ठंडा हो चुका है। अब हम इसे वेट बैलेंस पे वज़न करने लगे हैं। तो वज़न करने के बाद हमारे पास टोटल वेट आया है 212 ग्राम। नाजरीन, इसी के साथ हमारी आज की वीडियो मुकम्मल हुई। अब चलते हैं अगली फार्मूलेशन की तरफ और आपको बताते हैं कि sand की specific gravity किस फार्मूला के तहत निकाली जाती है। नाजरीन, जैसा कि हमारा प्रैक्टिकल ख़त्म हो चुका है तो चलते हैं अब फार्मूलेशन की तरफ और आपको बताते हैं कि specific gravity किस तरीके से निकाली जाती है। इस परफॉर्मे में आपको बताया गया है कि ए यानी कि S S D weight of sand बराबर है 216 ग्राम के। Number B weight of flask plus water जो कि है 1028 gram. Number C weight of flask plus sand plus water है ग्यारह सौ बासठ ग्राम। और number D oven dry weight of sand जो कि हमारे पास आया आखिर में 212 ग्राम। नाजरीन, तो आपको बताते हैं कि सबसे पहले अब्जॉर्प्शन किस तरीके से निकाली जाती है। अब्जॉर्प्शन का फार्मूला है S S D weight minus oven dry weight over oven dry weight multiply by hundred. तो एस एस डी वेट हमारे पास है 216 ग्राम और ओवन ड्राई वेट है हमारे पास नफ़ी 212 तकसीम 212 ज़रब 100, तो हमारे पास अब्जॉर्प्शन आएगी 1.89%। तो चलते हैं अपने specific gravity प्रोसेस की तरफ। तो सबसे पहले आपको बताएंगे नंबर ई में बल्क specific gravity, जिसका फार्मूला है D over A plus B minus C. तो डी हमारे पास है ओवन ड्राई वेट जो कि हमारे पास है 212 ग्राम, ए है हमारे पास एस एस डी वेट जो कि है 216 ग्राम, बी है हमारे पास पिक्नोमीटर प्लस वाटर जो कि है 1028 ग्राम और सी है हमारे पास pycnometer plus sand plus water जो कि है ग्यारह सौ बासठ ग्राम। तो इस फार्मूला के तहत हमारे पास जो रीडिंग आएगी वो है 2.585 जो कि है हमारी बल्क specific gravity. इसके बाद number F bulk specific gravity S S D, इसका फार्मूला है A over A plus B minus C. इसमें ए हमारे पास एस एस डी वेट है जो कि 216 ग्राम, ए दोबारा 216 gram plus B pycnometer plus water 1028 gram minus C pycnometer plus sand plus water. तो इस फार्मूला के तहत हमारे पास जो रीडिंग आएगी वो है 2.634। ये हमारी बल्क specific gravity एसएसडी है। इसी के साथ नंबर जी हमारी apparent specific gravity D over B plus D minus C, यानी कि 212 oven dry weight over oven dry weight 212 plus pycnometer plus water दो एक हज़ार अट्ठाईस और minus pycnometer plus sand plus water ग्यारह सौ बासठ ग्राम। तो हमारे पास अपेरेंट अपेरेंट specific gravity आएगी 2.718। तो इसी के साथ हमारा आज का टेस्ट मुकम्मल हुआ।
जी नाजरीन, उम्मीद है आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। लाइक और कमेंट ज़रूर करें। अगली वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।